नमस्कार किसान भाइयों, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे swaraj कंपनी के mini tractor Swaraj 724 XM orchard के सभी features, स्पेसिफिकेशंस और कीमत के बारे में। इसका साइज और डिजाइन इस हिसाब से रखा गया है कि यह बागवानी करने वाले किसान भाइयों के लिए बहुत ही फायदेमंद है। इस tractor में सामने की तरफ तेज रोशनी वाली बड़ी हेडलाइट्स दी गई हैं और शानदार फ्रंट ग्रिल दी गई है। इसके बोनट को आप बड़ी आसानी से खोलकर मेंटेनेंस का काम कर सकते हैं। शानदार डिजाइन के साथ इंडिकेटर्स दिए गए हैं। एक लाइट पीछे की तरफ भी दी गई है जो रात के समय काम करने में काफ़ी उपयोगी होती है और इसको चालू व बंद करने का स्विच इसके पीछे की तरफ ही दिया गया है। इसका फ्रंट एक्सल धनुष के आकार में दिया गया है और यह काफ़ी मजबूत होता है। इस tractor के इंजन की बात करें तो इसमें दो सिलेंडर और 25 से 30 HP श्रेणी का four stroke direct injection diesel engine होता है, जिसका बोर व स्ट्रोक 100 बाई 116 एमएम का दिया गया है और इंजन रेटेड आरपीएम 1800 दी गई है। क्यूबिक क्षमता 1823 सीसी की है। इंजन की कूलिंग का सिस्टम नो लॉस टैंक के साथ वाटर कूल्ड दिया गया है और इंजन ऑयल को ठंडा रखने के लिए ऑयल कूलर भी दिया गया है। ड्राई टाइप का ड्यूअल एलिमेंट वाला एयर फिल्टर दिया गया है जो कि डस्ट अनलोडर के साथ आता है। इंजन को ठंडा रखने के लिए कूलेंट टैंक और रेडिएटर भी दिया गया है। बागवानी के काम के हिसाब से इसका साइलेंसर भी झुका हुआ होता है, जिससे काम के दौरान आपको कोई परेशानी ना हो। साइलेंसर पर जाली भी दी गई है, जिससे साइलेंसर के गर्म होने पर हाथ जलने का डर भी नहीं रहता। इसके ट्रांसमिशन की बात करें तो इसमें आपको सेरा मेटेलिक लाइनिंग के साथ सिंगल क्लच मिलती है, जिसका डायामीटर 280 एमएम का होता है। छः गियर आगे के लिए और दो गियर पीछे के लिए दिए गए हैं। इस tractor की आगे की तरफ चलने की अधिकतम स्पीड 24.2 किलोमीटर प्रति घंटा की है और पीछे की तरफ चलने की अधिकतम स्पीड 9 किलोमीटर प्रति घंटा की है। हैवी ड्यूटी सेल्फ इंजीनियरिंग तेल में डूबे हुए डिस्क ब्रेक दिए गए हैं, जिनका कंट्रोल बहुत अच्छा होता है। आप जहां चाहें वहां tractor को रोक सकते हैं। ब्रेक के पास ही पैर की रेस दी गई है। साथ ही सुरक्षा की दृष्टि से पार्किंग ब्रेक भी दिए गए हैं। इसकी steering heavy duty single drop arm दी गई है, जो काफ़ी सुविधाजनक और आरामदायक है। इसमें कार की तरह स्टीयरिंग पर ही हॉर्न दिया गया है। स्टीयरिंग के पास ही हाथ की रेस दी गई है। इसकी ड्राइविंग सीट काफ़ी सुविधाजनक और आरामदायक दी गई है। इसको वजन के हिसाब से सेट भी कर सकते हैं। ड्राइविंग सीट के पास ही ट्रांसपोर्ट लॉक दिया गया है, जिससे tractor के पीछे लगे उपकरण को एक जगह लॉक कर सकते हैं। चालक की सुरक्षा के हिसाब से सीट के पीछे रिफ्लेक्टर दिया गया है और इसके पास ही टूल बॉक्स भी दिया गया है। फेंडर गार्ड दिया गया है, जिससे फेंडर वाइब्रेट नहीं होते और tractor ज़्यादा आवाज़ नहीं करता। फेंडर पर कुछ सावधानियां दी गई हैं जो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं। साथ ही सर्विस संबंधी निर्देश भी दिए गए हैं, जिससे आप घर पर भी tractor की सर्विस कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ और ज़रूरी निर्देश भी दिए गए हैं।
इसके पीटीओ सिस्टम की बात करें तो इसकी पीटीओ 21 स्प्लाइन वाली दी गई है, जो 1000 आरपीएम की गति से काम करती है। पीटीओ को ऑपरेट करने का लीवर ड्राइविंग सीट के बाएं तरफ दिया गया है। पीटीओ पावर 21.1 HP की होती है। बड़ा डीजल टैंक दिया गया है, जिससे आप दिन भर आराम से काम कर सकें। अगर डीजल में गलती से पानी चला जाए तो इसके नुकसान से बचाने के लिए वाटर सेपरेटर दिया गया है, जो डीजल से पानी को अलग करता है। अब बात करते हैं इसके हाइड्रोलिक सिस्टम की। Swaraj 724 XM orchard tractor में दो लीवर के साथ लाइव हाइड्रोलिक दी गई है, जिसकी लिफ्टिंग की क्षमता 1000 किलोग्राम की है। इसका हाइड्रोलिक पंप गियर टाइप का दिया गया है, जो 17 लीटर प्रति मिनट के हिसाब से काम करता है, जिससे लिफ्ट तेज़ी से काम करती है और आप कम समय में ज़्यादा काम कर सकते हैं। लिंकेज के लिए तीन पॉइंट दिए गए हैं और दो सेंसिंग पॉइंट दिए गए हैं। इस tractor में कंपनी फिटेड हिच दिया गया है। Fuel gauge, temperature gauge, RPM meter और ऑयल प्रेशर गेज के लिए अलग अलग मीटर दिए गए हैं। अगर आप ट्रॉली में लाइट और इंडिकेटर काम में लेते हैं तो इस इलेक्ट्रिक पॉइंट से कनेक्ट कर सकते हैं। इसके आगे वाले टायर पाँच पंद्रह के साइज में और पीछे वाले टायर ग्यारह दो चौबीस के साइज में दिए गए हैं। अब बात करते हैं इसके वजन व डायमेंशन की। Swaraj 724 XM orchard tractor का कुल वजन 1430 किलोग्राम होता है। tractor की लंबाई 2850 mm की है, चौड़ाई 1320 mm की है, ऊंचाई 1350 mm की, व्हील बेस 1545 mm का और ग्राउंड क्लियरेंस 235 mm का है। इस tractor का अगला व्हील ट्रैक 1200 से 1420 mm का होता है, वह पिछला व्हील ट्रैक 1150 से 1480 mm का होता है। इसका व्हील ट्रैक बागवानी व इंटर कल्टीवेशन के लिए काफ़ी उपयोगी होता है। इसके इलेक्ट्रिक सिस्टम की बात करें तो इसमें 12 वोल्ट व 75 एएच की बैटरी दी गई है, साथ ही अल्टरनेटर और स्टार्टर मोटर भी दी गई है। इस प्लेट पर आप tractor बनने का समय, एसएफसी की जानकारी, इंजन नंबर, चेसिस नंबर और tractor की अधिकतम पीटीओ पावर की जानकारी पा सकते हैं। इस tractor की वारंटी दो साल या 2000 घंटे की आती है और इसकी कीमत है पाँच लाख बीस हज़ार रुपये से पाँच लाख तीस हज़ार रुपये तक। कीमत में राज्य व क्षेत्र के हिसाब से थोड़ा अंतर भी हो सकता है। तो किसान भाइयों, आपको स्वराज का यह mini tractor Swaraj 724 XM orchard कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। किसी और tractor का ऐसा वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका नाम भी कमेंट करके बताएं। ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे वाले बटन को ज़रूर दबाएं। Tractorjunction के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।